जय हिंद दोस्तों, Udcra में आप सभी का स्वागत है। अभी हम बात करेंगे women's world cup T twenty का जो अगला मैच है, जो कि होगा इंडिया वुमेंस और न्यूजीलैंड वुमेंस के बीच में। दोस्तों इस मैच के बारे में तो कौन से वो इम्पोर्टेंट प्लेयर्स होंगे, कौन से वो प्लेयर्स होंगे जिनको आपको इस Team में रखना है दोस्तों, जो आपको वन साइडेड ये मैच जिता के दे सकते हैं। इस वीडियो में सब कुछ आप सभी के साथ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए वीडियो को शुरू करते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट है। बट शुरू करने से पहले दोस्तों, आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, देखिए ये सब्सक्राइब वाला बटन है दोस्तों, जल्दी से सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस करिए दोस्तों। इससे क्या होगा, आप हमारे साथ जुड़ जाओगे दोस्तों। और हमारे साथ जुड़ने का क्या फ़ायदा है दोस्तों, दोस्तों जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे दोस्तों, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। उसके लिए सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस करिए और नोटिफिकेशन को दोस्तों आपको क्या करना है, ऑल करना है दोस्तों। और नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि जब भी हम वीडियोस अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए मोर का ऑप्शन आपको दिख रहा है ना, देखिए यहाँ पर मोर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर मोर वाले ऑप्शन को प्रेस करना है। देखिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा, सबसे ऊपर है दोस्तों हमारा जो प्राइम टेलीग्राम चैनल है दोस्तों उसका लिंक। दोस्तों हमारा प्राइम टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको सबसे ऊपर दिख जाएगा। तो इस वाले टेलीग्राम चैनल पर आपको क्या मिलेगा दोस्तों, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने से ना आप सबसे पहले तो हर एक मैच के यहाँ से ऊपर अपडेटेड रहोगे। एक तो अपडेटेड रहोगे फर्स्ट, सेकंड दोस्तों आपको प्राइम Team मिल जाएगी दोस्तों, हमारी जो प्राइम Team हम प्रोवाइड करते हैं वो आपको मिल जाएगी। उसके अलावा उसके अलावा दोस्तों हम इस वीडियो में ना आपको एक Team प्रोवाइड करते हैं, उसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं। तो इस टेलीग्राम, ये वाला लिंक आपको इस टेलीग्राम पर यहाँ से आपको ज्वाइन करने में हेल्प करेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको टेलीग्राम पर टॉस होने के बाद अपनी जो फाइनल प्राइम Team होती है दोस्तों वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो जल्दी से जुड़ जाओ दोस्तों, अगर अभी तक नहीं जुड़े हो दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ। तो देखिए यहाँ पर नीचे जहाँ पर आपको ब्रॉडकास्ट का बटन दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या दिखेगा, ज्वाइन का बटन दिखेगा। तो नहीं जुड़े हो दोस्तों जल्दी से जुड़ जाइए। तो चलिए दोस्तों अभी मैच के बारे में आप दोस्तों इस मैच की अगर हम बात करें तो हमें सबसे पहले मैच पे चलना होगा। यहाँ से हम दोस्तों क्रिएट Team पर चलेंगे, सिलेक्टेड बाय में जाना है। तो प्लेइंग इलेवन देखने से पहले दोस्तों हमें दोनों टीम्स के बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। टी ट्वेंटी I में दोस्तों इस Team का परफॉर्मेंस कैसा रहा था। तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ न्यूजीलैंड के आखिरी जो पाँच मैच खेली है, पाँचों के पाँचों मैचेस हारी है। भारत ने की बात करें दोस्तों, भारत ने पाँच में से चार मैचेस जीते हैं, सिर्फ एक मैच ही हारा है दोस्तों। अगर इस मैच की बात करें दोस्तों, ये मैच इंडिया की Team ही जीतने वाली है दोस्तों। अभी आपको बता दे रहा हूँ, इंडिया की Team ही मैच जीतने वाली है हंड्रेड एंड टेन परसेंट।
वेन्यू की बात करें Dubai international cricket stadium Dubai का वेन्यू है। पिच की बात करें बॉलिंग पिच आपको देखने को मिलेगा, जहां पर आपको पेसर्स अच्छा करते हुए मिलेंगे। दोस्तों आखिरी जो पांच टी ट्वेंटी आई मैचेस हुए हैं दोस्तों 89 का एवरेज हमें देखने को मिला है। 46 का यहाँ से टोटल विकेट्स गिरे, कितने विकेट्स? 46 टोटल विकेट्स गिरे, जहाँ पर 27 विकेट पेसर्स को और 19 विकेट स्पिनर्स को मिले। तो कंपेयर करें दोस्तों पेसर्स को विकेट्स ज़्यादा मिल रहे हैं, बट बट दोस्तों बट एज एक्स मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस मैच में स्पिनर्स को यहाँ से भर भर के विकेट्स मिलने वाले हैं। बट हाँ, कुछ ऐसे फास्ट बॉलर्स है दोस्तों जिनको आपको Team में रखना है दोस्तों, जिनका रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। न्यूजीलैंड का दोस्तों लास्ट दौरा रहा है ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध। ऑस्ट्रेलिया के यहाँ से विरुद्ध जो मैच हुआ था वहाँ पर कुछ ऐसे प्लेयर्स रहे थे जहाँ पर दोस्तों इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया था दोस्तों। उन प्लेयर्स को आपको Team से ड्रॉप नहीं करना है दोस्तों। सभी प्लेयर्स के बारे में आप सभी के साथ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है, कोई तो भी दिक्कत की बात है नहीं। तो यहाँ से दोस्तों अगर हम बात करें हेड टू हेड की, पांच मैचेस आमने सामने हुए, चार मैचेस भारत ने जीता, एक मैच सॉरी एक सेकंड, हाँ पांच मैचेस की बात करें चार मैच न्यूजीलैंड ने जीता, एक मैच भारत ने जीता। टॉपिक्स की बात करें दोस्तों इंडिया वुमेन्स की तरफ से दीप्ति शर्मा, शेफाली वर्मा, फिर यहाँ से पूजा वस्त्रेकर है। न्यूजीलैंड की तरफ से मलिना खेर, फ्रेड जोनस और ई कार्सन है दोस्तों। यहाँ पर प्लेइंग इलेवन कैसी रहेगी दोस्तों देखिए, प्लेइंग इलेवन में विकेट कीपिंग सेक्शन से यष्टिका भाटिया फिर ऋचा घोष, इनमें से कोई एक ही खेलेगा दोस्तों, जितना मुझे लग रहा है दोस्तों, क्योंकि ओपनिंग करेंगे शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना। तो दोस्तों मुझे लगता है कि यहाँ पर ऋचा घोष को ही प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा, यष्टिका भाटिया को इस मैच में नहीं मिलेगा। उसके अलावा मैडी ग्रीन का भी अच्छा ऑप्शन आप ट्राई कर सकते हो। फिर आते हैं बैटिंग पर, जहाँ पर स्मृति मंधाना और शेफाली वर्मा जैसे ओपनर्स है दोस्तों, इन दोनों को आपको रखना। उसके अलावा हरमनप्रीत कौर और सुजी बेट्स। यहाँ पर दोस्तों जमाइमा रोड्रिगेज या फिर ब्रूक हॉलीडे। ब्रूक हॉलीडे की बात करें दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध जो रिसेंट सीरीज रहा था दोस्तों, इन्होंने बॉलिंग किया था, हर मैच में दो दो ओवर्स किए थे और इन्होंने विकेट भी निकाला हुआ है दोस्तों, हर मैच में एक से दो विकेट इन्होंने निकाला हुआ है दोस्तों। तो पार्ट टाइम बॉलिंग अच्छा कर रही है, उसको देखते हुए आप ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर से दीप्ति शर्मा दोस्तों रखना ही है, मस्ट पिक ऑप्शन है दोस्तों, खेलेंगे या रखना है। या मलिना खेर, सोफी डिवाइन, पूजा वस्त्रेकर, ये दोस्तों कुछ चार ऑलराउंडर्स हैं जिनको आप Team से ड्रॉप नहीं कर सकते। अगर आप चाहते हो दोस्तों ओपनर्स इन दोनों में सब किसी एक आधा प्लेयर को ड्रॉप करके रख सकते हो, कोई एक बॉलर को, बट मैं बॉलिंग से किसको रखूँगा? बॉलिंग से दोस्तों आपको रखना है श्रेयांका पाटिल, जो एक जेन्युइन विकेट टेकर है। उसके अलावा दोस्तों रेणुका सिंह ठाकुर को आप रख सकते हो, जो पावर प्ले में अच्छी बॉलिंग डाल रही है रिसेंटली। अगर आपको रेणुका सिंह को नहीं रखना है दोस्तों, आपके पास ऑप्शन है एस आशा, एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है दोस्तों शोभना आशा का। उसके अलावा दोस्तों तनुजा करवर भी एक ठीक ठाक ऑप्शन बनेंगे दोस्तों। बट रेणुका सिंह को अभी के लिए रख के मैं Team सेव करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा भरोसा है दोस्तों, भारत के टॉप ऑर्डर अच्छा करेंगे, तो मैं शायद अभी के लिए न्यूजीलैंड के दोस्तों बॉलर्स को नहीं रखूँगा। अगर आपको रखना है दोस्तों, मैंने जैसा कि आपको बताया ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध जो सीरीज़ रहा था वहाँ पर दोस्तों लाहू उसके अलावा दोस्तों जेस खेर, उसके अलावा दोस्तों कार्सन। ये तीन प्लेयर्स ऐसे रहे थे जिन्होंने जेन्युइन अच्छा बॉलिंग किया था दोस्तों। इन तीन प्लेयर्स को आप ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मेरी Team के कप्तान कौन होंगे? एमेलिना केर, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। वाइस कैप्टनसी दोस्तों आप दीप्ति शर्मा को दे सकते हो। दोस्तों दीप्ति शर्मा को आप कैप्टन भी बना सकते हो, बट मैं एमेलिना केर को इसीलिए बना क्योंकि इनका बैटिंग और थोड़ा ऊपर है दोस्तों। अगर पंद्रह से बीस रन बना गए और एक से दो विकेट इन्होंने ले लिया तो आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक साबित हो सकती है। तो उसको देखते हुए दोस्तों मैंने ऐसा किया है दोस्तों। बाकी जो भी चेंज होगा दोस्तों वो टेलीग्राम पर तो आपको अपडेट कर ही देंगे। बाकी वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद सभी को दोस्तों।